रामटेक तहसील के मनसर जिला परिषद के अंतर्गत आने वाले खोब्रावटी गांव के नागरिक कई वर्षों से इस सड़क के कारण परेशान हो रहे हैं। नागरिकों ने इस पक्की सड़क का निर्माण करने के लिए शासन, प्रशासन और संबंधित विभाग के अधिकारियों को एक निवेदन देकर डांबर सड़क निर्माण की मांग की थी, लेकिन इस ओर किसी ने भी ध्यान आकर्षित नहीं किया।
पिछले कई वर्षों से इस खतरनाक सड़क के कारण स्थानीय नागरिकों को काफी परेशानी हो रही है। स्कूल छात्र छात्राओं, किसानों और खेत मजदूरों के आने जाने के लिए ये एकमात्र सड़क है और ये कई वर्षों से जर्जर हालत में है। इस जर्जर सड़क के कारण चार पहिया वाहन भी इस सड़क से नहीं गुजर सकता। नागरिकों का कहना है कि कुछ दिन पहले इसी जर्जर सड़क के कारण एक सिलेंडर वाहन पलट गया था। इस जर्जर सड़क के कारण कई दुर्घटनाएं हो चुकी है और नागरिकों को अपने हाथ पैर गंवाने पड़े हैं। इस सड़क पर आए दिन कई दुर्घटनाएं हो रही है। इस समस्या की गंभीरता को देखते हुए गांव वालों ने उप मुख्यमंत्री, गृह मंत्री व जिले के पालक मंत्री देवेंद्र फडणवीस, क्षेत्र के खासदार सांसद कृपाल तुमाने, विधायक आशीष जायसवाल, जिला परिषद सदस्य सतीश डोंगरे सहित शासन प्रशासन व संबंधित विभाग के अधिकारियों को निवेदन दिया, लेकिन ध्यान नहीं देने पर त्रस्त नागरिकों ने शुक्रवार को रामटेक उप तालुका प्रमुख अनिल येड़ने इनके नेतृत्व में युवा सेना जिला अध्यक्ष लोकेश बावनकर इनकी प्रमुख उपस्थिति में सड़क पर पुष्पमाला एवं पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि देकर जनप्रतिनिधियों, शासन एवं प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी कर डांबर सड़क जल्द से जल्द निर्माण करने की मांग की है, अन्यथा रामटेक तहसील कार्यालय के सामने उग्र विरोध प्रदर्शन का आह्वान भी किया गया। इस अवसर पर खोब्रावटी ग्राम पंचायत सदस्य शेखर लिल्हारे, गौरीशंकर घेगैया, सचिन गुरव, राजा दमाहे, तुकड़ोजी नागपुरे, शीतल प्रसाद नागपुरे, महेश सवलखे, चंद्रशेखर सवलखे, प्रफुल्ल सवलखे, रोशन सवलखे, निहाल माहुले, अनिल सवलखे, सोहनलाल दासरिया, अक्षय नागपुरे, ईश्वर दमाहे, हीरालाल लिल्हारे, द्वारकाबाई सव्वाखले, जनक माहुरे, संजय नागपुरे, विठल माहुरे, हेमराज सवलाखे, करण बंधोत व अन्य बड़ी संख्या में उपस्थित थे।
आमदार खासदारांना आतापर्यंत खूप सारे निवेदन देऊन झालेले आहेत, परंतु आमदार साहेबांनी सुद्धा लक्ष दिलेली नाही. या क्षेत्राचे जिल्हा परिषद सदस्य यांनीसुद्धा लक्ष दिलेले नाही आहेत. ग्रामपंचायत सदस्य म्हणा किंवा ग्रामपंचायत सरपंच यांनासुद्धा आम्ही वारंवार जाऊन बोलत असतो, परंतु तिथून आम्हाला अजूनपर्यंत या रस्त्याचे नियोजन करण्यासाठी काहीच असे आश्वासनच मिळत आलेले आहेत, परंतु हा रोड संपूर्णपणे त्यांनी पूर्ण करण्याचे प्रयत्न केले नाहीत. फक्त आश्वासनं देऊन आलेले आहेत आणि आश्वासनावर चालणार नाही. माझी आमदार खासदार या सर्वांना, आमदार खासदार आपले जिल्हा परिषद सदस्य सरपंच साहेबांना एकच विनंती आहे की लवकरात लवकर याच्यावरती नियोजन करावे. येत्या काळामध्ये आम्ही जन आक्रोश व्यक्त करून तुमच्याविषयी निषेध म्हणून सेनेनी एक मोर्चा भव्य काढू.
INBCN news के लिए रामटेक से अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।